थाना तर्मा पुलिस ने चोरी के जेवराता और नगदी के साथ अवियुक्त को गिरफतार कर लिया, एक बाला पचारी को भी पुलिस ने अभिरक्षा में लिया है दिनांक 17-2024 को वादी मुकदमा कनहया यादो, पुत्र स्वर्गी सुकनंदन यादो, गराम असधीर पुर्थाना तर्मा जन्पद आजमगट की रात में करीब एक बज़े अग्यात चोरों द्वारा बक्सा चुरा ले गया, जिसके संबन में मुकदमा अप्राज संख्या 209 वादी मुकदमा सुनीता देवी पतनी किशन देव विशुकर्मा ग्राम पट्टी भिखारी थाना तर्मा जन्पद आजमगट की घर से दिनांक 87-2024 की रात में किसी अग्यात चोर ने मकान के पीछे से दीवाल तोड़ कर घर के अंदर गुसकर चार चांदी की पायल, चार चांदी की बिशिया, एक सोने की अंगूठी, एक सोने की लाकेट, एक सोने की नत्नी और एक चांदी का ब्रेसलेट और 6000 रुपए नकट चुरा ले गए, इसके संबन्द में मुकदमा अपराज संक्या 213-24, धारा 331-4 और 305-1 BNS पंजी कृत हुआ, जिसकी विवेचना उ समशेर बहादूर सिंद्वारा संपाधित की जा रही है, इसी करम में दिनांक 15-7-24 को अपने इशक शीवम दिवेदी मैं हमरा को सूचना प्राप्त हुई, कि गराम बहोरिक पुर में जल मीशन योजना के तहद निर्माना दिन पानी की टंकी के पास लेबरों का कंटेनर दिनांक 17-24 को गराम बहोरिक पुर में और दिनांक 8-7-24 की रात गराम पट्टी बिखारी में जो चोरी हुई है, चोरी के जेवरात और रूपया अपने बयग में छिपा कर रखे हैं, कहीं ले जाने की फिराक में हैं, अगर जल्दी किया जा तो ये पकड़े जा सकते हैं, मुकबिर खास की सूचना पर गराम बहोरिक पुर में पानी की टंकी के पास दो व्यक्ति नाम अर्विंद चवान उर्क सिद्धू पुत्र रामसेवक, उमर 20 साल निवासी गराम पचासा थाना ईशा नगर जनपत खीरी और सुशील पुत्र रामसेवक, चवान उमर 15 साल को समय करीब 12 बज कर 10 मिनट पर गिरफतार करके पुलिस अभिरक्षा मिलिया गया जिसके पास से मुकदमा अपराद संक्या 209 बटा 24 धारा 305 ए 317, 317, 4 बी एनेस में एक अदद मंटी का पीली धात वो एक अदद नतिया, एक जोड़ी जुंका पीली धात करधनी, एक अदद सफेद धात, मीना एक जोड़ी सफेद धात, एक जोड़ी तोड़िया सफेद धात, एक जोड़ी बीशिया सफेद धात वो और एक अदद इस्क्रीन टच मोबाईल ओपो और मुकदमा अपराद संक्या 213 वटा 24 धारा 301, 4 और 305, 317, 2, 374 बी एनेस में एक जोड़ी पायल सफेद धात वो और 2000 रुपया नकत बरामत किया गया। गिरफतार करने वाली पुलिस टीम में वरिष्ट उपनिरीक्षक जीतेंद्र कुमार सिंग ठाना तर्वा जनपत आजमगड उपनिरीक्षक शीवन दुवेदी, कांस्टेबल वीपिन कुमार यादो, कांस्टेबल हर परशित यादो थाना तर्वा जनपत आजमगड शामिल रहे।